हलो दोस्तो हमारे चेंश टेडी रूप में आप सभी का बहुत बहुत सागत है आज के इस वीडियो में हम जन गर्णा 2011 पर चरचा करेंगे हम देखेंगे कि 36 गर्डाज में विभी नाधारों पर जीलों की सिति क्या है तो चलिए सुरू करते हैं शबसे पहले हम देखते हैं कि 2011 की जन गर्णा के निसार 36 गर्डाज जी की जन संख्या कितनी थी 36 गर्डाज जी की जन संख्या थी 2,55,199, अगर हम 36 गर राज जी की जम संख्या का भारत की कुल जम संख्या की अधार पर प्रतिसत देखें तो वह है 2.1 एक प्रतिसत वहीं देश में 36 गर राज जी की जम संख्या की अधार पर इस्थान था सोलवा इस्थान परिच्छा में हम पूछा जाता है कि 36 गर राज जी की जमसंख्या देश की कुल जमसंख्या का कितने प्रतिसत है तो वह है दो दो समलो एक एक प्रतिसत और जमसंख्या की अधार पर 36 गर राज जी का कौन से इस्थान है तो वह है सोलवा इस्थान वहीं अगर 36 गर राज्य के विभी नजीलों की जमसंख्या का करम देखें तो 36 गर राज्य में सबसे अधिक जमसंख्या वाले जीले हैं रायपूर, बिलासपूर, उसके बाद है दूरगः इस करम को हमें आद रखना है कि अधिक जमसंख्या वाले जीले का करम है रायपूर पहले इस्थान पर है उसके बाद है बिलासपूर, उसके बाद है दूरगः वहीं अगर राज्य में निन्तम जमसंख्या वाले जीलों की बात करें तो हमारे राज्य में सबसे कम जमसंख्या वाला जीला है नरायनपूर उसके बाद दूसरे इस्थान फैरे सुक्मा उसके बाद अगला इस्थान है दंतेवाड़ा परिच्छा में यह क्रम भी पुछा जाता है या फिर नून्तम जमसंख्या वाला जीला भी पुछा जाता है अगला हम देखते हैं दसकी जमसंख्या वृध्धी दर हम जानते हैं कि जनगर्ना दस वर्सों के अंतराल में होती है तो पिछले दसक की तुलना में इस दसक जमसंख्या में कितने प्रतिसत की वृध्धी हुई उसे ही कहा जाता है दसकी जमसंख्या वृध्धी दर यह 10 की जम संख्या वृध्धी दर 2001 से लेकर 2011 की मद्ध के जम संख्या की अधार पर आकलित की जाती है अगर हम 36 गर राज्य के 10 की जम संख्या वृध्धी की बात करें तो वह है 22.61 प्रतिसत पर इच्छा में यह पूछा जाता है अक्सर कि राज्य की 10 की जम संख्या वृध्धी कितनी हैं तो वह है 22.6 प्रतिसत राज्य में सरवाधिक 10 की जम संख्या दरवाले जीले कौन से हैं तो राज्य में सरवाधिक, दस्की जम संख्या वृध्धिदर वाले, जीले हैं बलोदा बजार, जहां पर दस्की जम संख्या वृध्धि थी, उन्चाद असमलो आर साथ प्रतिसत वहीं अगर न्युन्तम दस्की वृध्धिदर की बात करें, तो वह है सुक्मा, जहां पर आर्दसमलो एक छे प्रतिसत थी अगला हम देखते हैं लिंगा नुपात के अधार पर विभी नजीलो की सिती लिंगा नुपात का तादपर होता है कि प्रति एक हजार पूरुसों की तुलना में महिलाओं की संख्या कितनी है तो हमारे राज्य में प्रती एक हजार पूरुसों की तुलना में महिला की संख्या है 9902 और लिंगानुपात के धार पर हमारे राज्य का देश में 4 इस्थान है इसे हमें आद रखना है कि लिंगानुपात के धार पर हमारे राज्य का देश में 4 इस्थान है और अगर अर्थात वहाँ पर 1000 पूरुसों के तुलना में 1033 महिलाएं हैं वहीं अगर नियुन्तम लिंगनुपात की बात करें तो वह है रायपूर जिले में जहाँ पर 663 महिलाएं हैं प्रती 1000 पूरुसों के तुलना में अगला हम देखते हैं जन संख्या घनत्व जन संख्या घनत्व का तात्पर होता है कि प्रती एकाई वर्ग किलोमीटर छेत्र में कितने व्यक्ति निवास करते हैं अर्थात अगर हम राजी की कुल जन संख्या से अगर हम कुल छेत्र फल को भाग कर देंगे तो हमें प्राप्त हो जाएगा कि जम संख्या घनत्व कितना है अर्थात एक किलोमीटर वर्ग छेतर में कितने ब्यक्ति निवास करते हैं उस संख्या को जन संख्या घनत्व कहा जाता है अगर हम राज्य के जन संख्या घनत्व की बात करें तो वह है 189 परिच्छा में पूछा जाता है कि राजी की जनसंख्या घनत्व कितनी है तो वह है 189 और अगर हम जनसंख्या घनत्व की अधार पर राजी की देश में इस्थान देखें तो वह है बिस्वा इस्थान अर्था जम संख्या घनत्वा की अधार पर राज्य का देश में 20 वाइस थान है वहीं अगर हम सरवादिक जम संख्या घनत्वाले जिले की बात करें तो वह है जानगिर चापा जहां पर जम संख्या घनत्वा सबसे अधिक 420 है यह 18 जीलों के अधार पर है जबकि 27 जीलों के अधार पर सरवादिक जम संख्या घनत वाला जीला दूर गहे तो इस इंतर को हमें आद रखना है कि 18 जिलो के धार पर राजी के सरवादिक जम संख्या घनत वाला जीला जान्जिर चापा है जहां कि जम संख्या घनत तो 420 है अगर हमें 27 जीलो के अधार पर पूछा जाए तो 27 जीलो के अधार पर सरवाधिक जंसंख्या घनत वाला जीला दुर्ग है अगर निंतम जन संग्या घनत वाले जीलों की बात करें तो हमारे राज्यव में निंतम जन संग्या घनत वाले जीले है नरायनपूर जहां पर केवल 30 ब्यक्ती एक किलोमीटर वर्ग छेतरफल में निवास करते हैं अब हम अगला देखते हैं कि लिंगानुपात के अधार पर जीलों का क्रम क्या है अर्थात सरवाधिक लिंगानुपात वाले सिरसर चार जीले कौन से हैं सबस्यधिक लिंगानुपात वाले जीले हैं कुंडा गाओं जहां का लिंगानुपात है 1033 उसके बाद आता है दुसर क्रम में ब्योस्थित कीजिए तो सबसे पहला आएगा कुंडा गां उसके बाद आएगा दंते वाड़ा तिसरे इस्थान पर आएगा बालोध और चौथे इस्थान पर आएगा गरिया बन अगर हम राज्य में जनगर्णा 2011 के नुसार सिसुओं की सिरी देखें तो हमारे रा अर्थात यहां पर सिसुलिंग अनुपात की स्थिती सबसे खराब है केंद्र सरकार के द्वारा बेटी बचाओ बेटी पढ़ा अभ्यान की सुरुआत राइगार जीले से की गई थी क्योंकि यहां पर सिसुलिंग अनुपात सबसे कम हैं अगर हम 36 गर राज्य में सहरी तो हमारे राज्य के 23.24 प्रतिसत खेत्र सहरी खेत्र हैं नगरी जम संख्या प्रतिसत के अधार पर सिर्स जीला है दूर्ग जीला जहां पर 64.15 प्रतिसत सहरी खेत्र हैं वहीं अगर हम नियुनतम सहरी खेत्र की बात करें बलरामपूर जीले में और इसके विप्रित अगर हम Grammar खेतर की बात करें तो सबसे अदिक Grammar खेतर बलरापूर में हैं कि सबसे कमorgan खेतर दूरगजीले में हैं यहां परिछ़ा पूशे जाता है कि नगरीचेतरों का जो प्रतिसথ करम है उसे लिखिए तो सरवाधिक नगरी छेतर दुर्ग जीले में है जो की 74.15 प्रतिसत है दुसरे इस्थान पर रायपूर है जहाँ पर 9.08 प्रतिसत छेतर नगरी छेतर है उसके बाद तिसरे इस्थान पर आता है कोरबा जहाँ पर 36.99 प्रतिसत छेतर नगरी छेतर है और चौथे इस्थान प अगर हम ग्रामिर शेत्रों के प्रतिसत क्रम की बात करें तो सबस्यधिक ग्रामिर शेत्र बलरामपूर में हैं उसके पस्चात है गरियावन उसके पस्चात है जस्पूर और उसके बाद आता है सूरजपूर तो इस क्रम को भी हमें याद रखना है कि ग्रामिर शेत्रों का प नियुन्तम सहरी जंसंख्यावले जीले है नरायनपूर। अगर हम सरवाधिक ग्रामिड जंसंख्यावले जीले की बात करें तो रायपूर जीले में सबस्यधिक ग्रामिड जंसंख्यावले जीले की बात करें तो वह है नरायनपूर। यहां पर दोनों समान हैं सरवाधिक सह सहरी जंसंख्या वाला जीला और सरवाधिक ग्रामिड जंसंख्या वाला जीला दोनों में रायपूर है और अगर नियुन्तम की बात करें तो सहरी जंसंख्या और ग्रामिड जंसंख्या दोनों जीलों में नरायनपूर में नियुन्तम संख्या है अगला हम पढ़ते हैं साक् इसने प्रतिसत लोग साक्षर हैं उसे ही कहा जाता है साक्षरता दर हमारे राज्य की साक्षरता दर 70.28 प्रतिसत है वहीं अगर पूरुस साक्षरता की बात करें तो वह है 80.27 प्रतिसत अगर हम महिला साक्षरता की बात करें तो वह है 60.24 प्रतिसत तीनों को याद रखना है क हमारे राज्य में साक्षरता प्रतिसत 70.28 प्रतिसत है वहीं पूरु साक्षरता 80.27 प्रतिसत और महिला साक्षरता 60.24 प्रतिसत है अगर हम सरवाधिक साक्षरता दर वाले जीलों की बात करें तो वह है दूर्ग जीला जहां पर 82.86 प्रतिसत लोग साक्षर हैं और अगर हम न अर्थे क्रम में लिखे, सबस्यधिक साक्षरता दरवाला जीला है दूर्ग जीला जहां पर 82.5 प्रतिसत लोग साक्षर हैं, वही दूसरे इस्थान पर रैपूर, उसके बाद आता है बालोद और उसके पस्चात आता है धमतरी, अगर हमें पूछा जाए कि सरवाधिक पूर साक्षर हैं और सरवाधिक महिलाय साक्षर हैं, वही अगर हम न्यूंतम पूरूस और न्यूंतम महिला साक्षरता दर की बात करें, तो इन दोनों में सुकमा का प्रतमिस्थान हैं, अर्थात सुकमा जीले में सबसे कम पूरूस और सबसे कम महिला साक्षरता दर है, वही सुचित जाती और अनुसुचित जन जाती में सरवाधिक साक्षर जीला कौन सा है तो वह है बालोत जीला इसके बाद हम अगला देखते हैं कारेबल भागिदारी अनुपात अर्थात कारेशील जम संख्या कितनी हैं राज्य के कितने प्रतिसत जन संख्या कारेशील हैं उसे ह अधिक कारे सील भागेदारिय नुपात है जस्पूर जिले में उसके पश्चात है सुक्मा जिले में उसके बाद अगला करम है कॉंडा गाउं और उसके बाद आता है बीजापूर परिच्छा में अगर हमें पूछा जाए कि कारे सील भागेदारिय नुपात सबसे अधिक कि उसके बाद आता है बीजापूर। अर्थात दूर्ग जीले में कारेशिल भागिदारी अनुपात सबसे कम है उसके बाद हम अगला देखते हैं अनुसूचित जाती के बारे में जन गर्णा में अनुसूचित जाती का प्रतिसद दिया गया है 12.82 प्रतिसद अर्थात हमारे राज्य की कुल जम संख्या की 12.82 प्रतिसत अनुसुचित जाती है अगर हम अनुसुचित जाती के सरवाधिक प्रतिसत वाले जीले की बात करें तो मुंगेली जीले में 27.76 प्रतिसत जम संख्या अनुसुचित जाती की है वहीं अगर हम नियुनतम प्रतिसत वाले जीले की बात करें तो वह है सुकमा जीला जहां पर केवल एक दसमलो एक प्रतिसत लोग अनुसुचित जाती की अंतरगत आते हैं प्रतिसत करम में सिर्थ पर है मुंगेली और सबसे नियुनतम है सुकमा वहीं अगर हम जनसंख्या की बात करें तो अनुसुचित जाती का सरवाधिक जनसंख्या वाले जीले है जानगिर चापा और अगर नियुन्तम अनुसुचित जाती जनसंख्या वाले जीले की बात करें तो वह है सुक्मा यहाँ पर इन दोनों में प्रतीसत और जनसंख्या दोनों में सुक्मा नियुन्तम हैं वहीं अगर प्रतीसत में सिर्षिस्थान पर मुंगेली है और अगर हम जनसंख्या की बात करें तो सबसे अधिक अनुसुचित जाती जनसंख्या जानगिर चांपा जीले में निवास करत अगर हम अनुसुचित जाती के लिंगानुपात की बात करें तो सरवाधिक अनुसुचित जाती लिंगानुपात वाला जीला है राजनान गाउं जबकि अनुसुचित जाती में नियुन्तम लिंगानुपात वाला जीला है सुकमा अगर हम अनुसुचित जाती जम संख्या प्रतीसत की बात करें तो सरवाधिक अनुसुचित जाती जम संख्या प्रतीसत मुंगेली में हैं उसके बाद आता है जांजगिर चांपा उसके बाद आता है बलौदा बजार उसके बाद आता है बिलासपूर इस करम को हमयाद रखना है, हम जानते हैं कि प्रतिसत में सबस्यधिक अनुसुचित जाती मुंगेली में हैं, उसके बाद आता है जानगिर चांपा, बलावदा बजार और बिलासपूर अगर हम राज्जमें ओवरॉल अनुसुचित जाती के लिंगानुपात की बात करें तो वह है 994, अनुसुचित जाती के साक्षरता दर कितनी है तो राज्जमें अनुसुचित जाती के साक्षरता दर 70.76 प्रतिसत है, अगला हम पढ़ते हैं अनुसुचित जन जाती की स्थि गताते हैं अगर हम अपने राज्य में अनुसुचित जन जाती के सरवाधिक प्रतिसत वाले जीलों की बात करें तो वह है सुकमा जीला जिसमें 83 दसमलो चार साथ प्रतिसत जन संख्या अनुसुचित जन जाती के अंतर गताती है वहीं अगर हम अनुसुचित जन जाती के यहां पर सबसे कम अनुसुचित जन जाती जमसंख्या निवास करती है। परिछा में यहां पूछ जाता है कि सरवाधिक अनुसुचित जन जाती जमसंख्या के प्रति सब करती है। तो सिर्स चार जीलो का करम यहां पर आप देख सकते हैं सरवाधी का नुसुजित जन जाती निवास करती है सुकमा जीले में उसके बाद आता है बीजापूर नरायनपूर और दंतेवाडा यहां परिच्छा में अक्सर पूछा जाता है के नुसुजित जन जाती जमसंख्या का प्रतीसत करम लिखिये तो सबसे पहला आएगा सुकमा उसके बाद दूसरे इस्थान पर भीजापूर नरायनपूर और उसके बाद आएगा धंतेवाडा इसके पस्चात हम 36 गर राज्ये के बारे में संशेप में देखते हैं 36 गर राज्ये की जमसंख्या वृध्धिद थी हमारे राज्ये का लिंगानुपात 999 है वहीं अगर हमारे राज्ये के साक्षरतर दर की बात करें तो वह 70.28 प्रतीसत है यहां पर 80 प्रतीसत पूरु साक्षरता है वहीं 60 प्रतीसत महिला साक्षरता है इन दोनों का एवरेज निकालने पर हमें 70 प्रतीसत राज्ये की स 189 ब्यक्ति निवास करते हैं हमारे राज्य की कुल जम संख्या में अनुसुचित जन जाती का प्रतिसत 30.62 प्रतिसत है अर्थात हमारे राज्य की कुल जम संख्या का 30.62 प्रतिसत अनुसुचित जन जाती के अंतर गताता है वहीं अगर हमारे राज्य की कुल जम संख्या में अनुसुचित जाती के प्रतिसत की बात करें तो हमारे राज्य के 12.82 प्रतिसत जाती अनुसुचित जाती के अंतरगत आती है तो आज के लिए बस इतना ही अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी और आगे भी ऐसे ही और वीडियो पाना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सबस्क्राइब कीजिए और बगल का नाटिफिकेशन बेल भी आन कर दीजिए ताकि हमारे दोरा डाली गई सारी वीडियो आप तक पहुँचे सबसे पहले धन्यवाद